हलो फ्रेंट्स इस टूडू एप का युआई थोड़ा इंप्रूव करते हैं उसके लिए हम मटीरियल युआई का ग्रेट यूज़ करेंगे तो मटीरियल युआ की वेबसाइट पर मैं आ गया हूं और यहां पर लेयाउट के अंदर कंपोनेंट्स के अंदर लेयाउट है लेयाउट के अंदर ग्रेट है इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो आपको ग्रेट सिस्टम पता चलेगी इसमें 12 कॉलम्स होते हैं जैसे कि बू पता है अगर आपने बूट्श्टैप पर काम किया होगा तो आपको समझा जाएगा तो इसका थोड़ा एक्जाम्पल देखते हैं मैं इस पर क्लिक करता हूं तो यह ग्रेट कॉंपोनेंट एड़ करना पड़ता है और उसमें कंटेनर होता है और उसके बाद ग्रेट आइटम होती है और एक्ट्रा स्मॉल में आपको साइजस डिफाइन करनी परती है इसे कि 12 कॉलम हो गया और फिर मेडियम साइज में आप 6 कॉलम रख सकते हो इस तर करता हूं विजुल स्टुडियो कोड में और मैंने औरेड़ी ग्रेट कॉंपोनेंट को इंपोर्ट कर लिया है मैं क्या करूंगा नीचे यह तूडू फॉर्म और टूडू लिस्ट को ग्रिट में दालूंगा अब बार हमको ग्रेट में नहीं चाहिए क्योंकि वह टॉप म दे देते हैं ठीक है और यहां पर मैं लिखूंगा कंटेनर और उसके बाद हम लिखेंगे ग्रेट आइटम और अगर हमारा डिवाइज एक्स्ट्रा स्मॉल है तो उसमें हम लेंगे 11 कॉलम्स और अगर मिडियम साइज है तो हम उसमें लेंगे 8 कॉलम्स और अगर लाज है तो उसमें हम देंगे four columns और इसे close करते हैं और इसका closing tag को cut करते हैं और यहाँ पे paste करते हैं इसको tap देते हैं थोड़ा सा ठीक है और इसको save करते हैं और अभी चलते हैं browser में तो जैसे कि आप देखोगे large screen में यह four columns हो गया और मैं responsive में चेक करता हूँ तो अगर large में देखोगे तो यह four columns हो गया medium में अगर आप देखोगे तो यह eight columns लेता हैं और extra small में 11 ठीक हैं तो अभी यह center में नहीं है इसको center में करने के लिए हमें visual studio code में चलना होगा और यहां पर लिखना होगा justify equals to center इसको save करते हैं और चलते हैं browser में और जैसे कि आप देख रहे हो यह center में आ गया अभी यह जो है app bar और इसमें gap नहीं है बिल्कु छिपक गया है तो इसको थोड़ा margin देते हैं तो चलते हैं visual studio code में और यहां पर लिखते है style equals to margin margin-top style देने के लिए दो curly braces आएगे margin-top margin-top हम देंगे 1rem इसको save करते हैं और चलते हैं browser में अब देखो यह उपर से थोड़ा margin इसको लग गया हूँ अभी यह जो input field है और यह जो list है उन दोनों में बिल्कुल gap नहीं है तो उसके लिए हमें जाना होगा अपने to do form.js में और यहां पर text field में नहीं सारी यहां पर paper में हमको style add करनी होगी margin-top और bottom से हम देते है 1rem और right और left से देते है 0 ठीक है इसे save करते हैं और चलते हैं browser में अब देखोगे कि अभी वह space add हो गया अभी यह जो input है वह बिल्कुल center में आ रहा है तो उसके लिए मैं चलता हूँ इसने visual studio code में और app.js में जो class है इससे मैं निकाल देता हूँ class name में निकाल देता हूँ इसकी हमें दर्वत नहीं है अभी check करते हैं तो यह left में आ गया ठीक है अभी चलते हैं हम हमारे to do form.js में और इसमें पैडिंग भी थोड़ी दे देता है तो उसके लिए मैं लिखोंगा पैडिंग जीरो और टॉप और बॉटम से जीरो और राइट लेफ से वन आरीम ठीक है इसको सेव करते हैं और चलते हैं अभी थोड़ा पैडिंग उसको लग गया ओके अभी चलते हैं विज्वल स्टूडियो कोड में और टेक्स्ट फील्ड में हम एड करेंगे लेबल सो मैं लिखोंगा लेबल इक्वल्स टू एड न्यू तू अभी यह लाइन बड़ी हो गई है तो इसके लिए मैं दूंगा ऑप्शन जेड तो यह नीचे आ गया और यहां पर मैं दूंगा मार्जिन इक्वल्स टू नॉर्मल इसको सेब करते हैं और चलते हैं ब्राउजर में ठीक है अभी यह बिल्कुल पर्फेक्ट लग रहा है तो अभी इसे रिस्पॉंसिव में चेक करते हैं तो मैं इंस्पेक्ट पर क्लिक करता हूं मोबाइल डिवाइसेस में चेक करेंगे तो आप द अच्छा लग रहा है ठीक है तो रिस्पॉंसिव में निकाल देता हूं फिलाल तो स्टाइलिंग तो हमने कर दी अभी आगे बढ़ते हैं और अपने विजो स्टूडियो कोड में चलते हैं अभी हम टूडू लिस्ट में एक नया कॉंपनेंट बनाएंगे इसका नाम हम दे करेंगे टूडू.js और यहां पर हम इंपोर्ट लिखेंगे इंपोर्ट इर्ट हम हम यहांपर लिखेंगे तो डू और रेतने में हम लिखेंगे एक लालते हैं और यहां पर लिखेंगे तो दो और इसे एक्सपोर्ट करते हैं export default इसे save करते हैं और todo list.js में चलते हैं और इसे import करते हैं तो इसे यहां लिखना होगा import to do from . slash to do इसे save करते हैं और यह जो to do task है यहां पर हमें वो to do render कराना है तो to do लिखते हैं यह जो to do task है उसे as a prop हम pass करेंगे तो मैं इसे cut करता हूँ और यहां पर मैं लिखोंगा task equals to और इसे paste कर दूँगा ठीक है और अभी हम key भी pass करेंगे तो key हम लेंगे उसका id तो to do.id ठीक है अभी फिलाल हमारे पास एक ही id है to do app.js में जाते हैं यह जो 4 है इसको 4 ही लगेगा लेकिन आगे जाके हम इसको dynamic कर देंगे तो अभी के लिए इसे ऐसे ही रखते हैं ठीक है और यहां पर हम और एक पास करेंगे completed equals to to do dot completed ठीक है इसे save करते हैं और अभी चलते हैं हमारे to do.js में और यहां पर हम पास करेंगे argument लेंगे props तो बजाए props के हमें जो props चाहिए वही हम लेंगे एक लेंगे task और दूसरा हम लेंगे completed ठीक है और यह li में निकाल देता हूँ यहां से और to do list में चलते हैं और यह list item को copy करते हैं चलते हैं to do.js में और इसे paste करते हैं लेकिन यह जो to do है इसे हमको वहीं पर रखना होगा to do list में तो मैं इसको यहीं पर रखता हूँ ठीक है इसे save करते हैं और यहां पर हम लिखेंगे task ठीक है जो यह prop का नाम है इसे save करते हैं इसे format भी कर देते हैं option shift f ओके यह shortcut है format करने के लिए अगर आप windows user हो तो alt shift f ठीक है मैं mac यूज करता हूँ तो option shift f इसको मैं save कर दिया और अभी चलते हैं ब्राउजर में और चेक करते हैं ओके list item और list item text हमने नहीं लिया वहां से यह दोनों को हमको यहां से cut करना होगा और to do.js में इसे पेस्ट करना होगा ठीक है लिस्ट item और list item text हमने यहां पर यूज के वहां से निकाल दिया है अभी चलते हैं ब्राउजर में तो जैसे कि आप देख रहो यह सारे list हमारी आ गई यहां पर ठीक है यह hard coded है तो यह ऐसे कैसा ही रहेगा ठीक है और अभी चलते हैं visual studio code में और अभी हम check box add करेंगे तो उसके लिए हमें material ui को component लेना होगा तो यहां पर हम लिखते है import check box from material ui4 slash check box ठीक है और इसे list item के ऊपर यहां डालेंगे check box और इसमें हम पास करेंगे अपना completed वाला प्रॉप्स यहां पर लिखोंगा checked equals to completed इसे save करते हैं और जाते हैं ब्राउजर में और चेक करते हैं इसको refresh होने देते हैं तो यह check box लग गया लेकिन यह already checked नहीं लिखा रहा है तो सारे false है लगता है तो check box तो आगे लेकिन tick mark नहीं आया तो यहां पर to do list में यह जो to do dot completed नहीं है यह complete है ठीक है क्योंकि अगर आप यहां पर देखोगे यहां पर मैंने लिखा है complete ठीक है तो मुझे यहां पर लिखना होता है लिखना पड़ेगा to do dot complete ठीक है तो अगर यह task completed है तो हम css से इसे एक line दे देंगे एक dash ठीक है तो text के उपर एक dash आ जाएगा तो इससे हमें पता चले का कि यह task completed हो गया ठीक मार्क तो ही के उपर text के उपर एक dash भी आ जाएगा तो चलते हैं visual studio code में और यहां पर logic add करते हैं तो लिखना होगा style equals to double curly basis के अंदर लिखना होगा class का नाम text decoration अगर हमारा task completed है ठीक है अगर यह true है तो उसे class लगेगा line true और अगर यह false है तो उसको लगेगा अगर हमारा text decoration का class कब लगेगा जब यह task completed है अगर यह true है तो उसे line through लगे और अगर false है तो उसको कुछ भी ना लगे ठीक है इसको save करता हूं और चलते हैं ब्राउजर में तो आप देखोगे कि यहां पर लाइन जो डैश टेक्स के ऊपर आ गया ठीक है तो अभी एक दो चीज़े और एड करनी है हमें delete button add करना है edit button add करना है तो उसके लिए मुझे चलना होगा विजुल स्टूडियो कोड में और मुझे यहां पर material UI से कुछ चीज़े इंपोर्ट करनी होगी तो हम इंपोर्ट कर लेते हैं इंपोर्ट आइकन बटन from material UI core slash icon button और और दो चीज़े आड करनी हैं so option shift down arrow option shift down arrow delete icon add करते हैं from material UI अभी icons में से हमको चाहिए core में से नहीं चाहिए तो हम लिखेंगे icons और यहां पर मैं लिखूंगा delete और इसी तरह से हमको edit button चाहिए so edit icon चाहिए so edit और यहां पर edit और यहां पर हम हमें चाहिए यह core में से ही लगेगा हमको list item secondary action so मैं copy करता हूँ काफी बड़ा component का नाम है ठीक है इससे क्या होता है कि इससे यह जो buttons है वो right side में आ जाएए ठीक है so हम इसे add करते हैं so list item text के बाद हम यह वाला component add करेंगे so मैं इसे copy करता हूँ और यहां पर इसको paste करते हैं और इसके अंदर हम देंगे icon button component ठीक है और यही icon button को फिर से copy करते हैं और paste करते हैं और यहां पर आएगा edit icon इसको save करते हैं और अभी चलते हैं ब्राउजर में और चेक करते हैं एक चीज और करनी थी यह जो input है उसका जो size है वो कफी छोटा है तो उसके लिए हमको इसको full width करना पड़ेगा तो मैं चलता हूँ visual studio code में और जाना होगा to do forms में और यहां पर text field को हमको जिना होगा full width ठीक है इसको save करते हैं और चलता है browser में तो आप देखो यह यह full width हो गया इसी के साथ हमने यह lecture complete कर लिया और मैं मिलता हूँ आपको next video में तो अगर आपको मेरा video अच्छा लगा तो please like करे, share करे और please मेरे channel को subscribe करे करेंग